सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने तलाग पर एहम फैसला दिया है पांच जजों की बेंच ने कहा है कि जिन शादियों के बचने की गुंजाईश ना हो उनको सुप्रीम कोर्ट अपनी शक्तियों का इस्तमाल करके खत्म कर सकता है सम्विदान के नच्छेद 142 के तहर सुप्रीम कोर्ट को विशेश शक्तिया मिली हुई है कोर्ट ने ये भी कहा कि भया आपसी सहमती से तलाग के एक शुकपती पत्नी को बिना फैमली कोर्ट बेजे भी अलग रहने की अजाज़त दे सकता है इसके बारे में जस्टिस संजाई किशन कॉल की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा कि अगर आपसी सहमती हो तो कुछ शर्टों के साथ तलाग के लिए अनिवारिट 6 महीने के वेटिंग पीरियट को भी खत्म कर दिया है बेंच ने 29 सितंबर 2022 को पांच याजकाओं पर अपना फैसला सुरक्षत रख लिया था जिन में 2022 में शिलपा शैलेश की ओर से दायर मुख्य आशका भी शामिल है अदालत ने अपना अदेश सुरक्षत रखते हुए कहा था कि सामाज एक परिवर्तन में थोड़ा समय लगता है और कभी कभी कानून लाना आसान होता है लेकिन समाज को इसके साथ बदलने के लिए राजी करना मुश्किल होता है जिसके बाद आज सुप्रीम कोट ने ये फैसला सुनाया है